कैसे हैं सब लोग जोड से बताओं बहुत अच्छे अब तो मैं उपर उठी गया अब तो दिख रहा हूं मीडिया को भी अपना काम करने दो विचारों को कोई नहीं मीडिया को भी काम करने दो अपने लगों को आज यहां पे आए हुए सभी भाईयों बहनों माताओं बुजुर्गों बच्चों आप सबको मेरा नमशकार सबको मेरा प्रणाम मैं अभी अभी यह पूरा घुम के आया हूँ जो आज डॉक्टर भीम राओं अमबेड कर वरिष्ठ नागरिक निवास बुजुर्गों के लिए जो निवास आज बनाया गया है अभी अभी मैं घुम के आया बहुत ही शामदार बनाएं बहुत ही अच्छा बनाएं हर चीज का इसमें ख्याल रखा है कैसे रहेंगे ऐसा नीकी सबको एक एक कमरे में कईयों को ठूस दिया एक कमरे में या तो दो रहेंगे या तीन रहेंगे बड़े बड़े कमरे हैं कि अठाइज टॉयलेट बात्रूम है कि खेलने की सुविधा कि दवाईओं की सुविधा है डॉक्टर की सुविधा है Jupiter की सुविधा है अच्छा खाना है लाइब्रेरियए सारी चीज़ों का ध्यान रखा मैं समझता हूँ जितने भी जो भी बुजुर्ग यहां पर आके रहेंगे उनको सब किसम की वैसे तो अगर अपने घर में रहें तो बहुत अच्छा रहता है घर जैसी विवस्था तो कहीं नहीं मिल सकती लेकिन हमने कोशिश यह की है वही जो अपना घर छोड़ के आके जिन सारे को पूरी सुविधानी मिल रही आज जिस तेरह की जिन्दगी हो गई बहुत सारे लोग ऐसे हैं बुजूर्ग ऐसे हैं जिनकी बच्चों से नहीं बनती बच्चों की बुजूर्गों से नहीं बनती बहुत सारे बुजूर्ग ऐसे हैं जिनके बच्चे नहीं में देखने वाले कई कारणों की वज़े से कई बुजुर्गों को अपना घर छोड़ना पड़ता है बुढ़ापे में उनकी देखरे करने वाला कोई नहीं होता और ये कोई जरूरी नहीं कि गरीबों में ही है कई बहुत अच्छे-च्छे परिवारों के बुजुर्ग जो ह ये जो निवास्थान बनाए हमने, आज ये चौथा बनाए, अभी मेरे को हमारे सेक्रेटरी साब बता रहे थे कि और नौ टोटल नौ बन जाएंगे दिल्ली में, हजार के करीब लोग रह सकेंगे, और भी बनाएंगे, कमीनी होने देंगे, तो जितने भी बच्चे जिन बुजुर्गों को नहीं रखते हैं, जिनके बच्चे नहीं हैं, जिस वज़े से भी जिन बुजुर्गों को बुढ़ापे में रहने की जरूरत है, हम कोशिश करेंगे, उनको बुढ़ापे में किसी भी चीज़ की कमी महसूस नहीं होनी कितने मैं देख रहूं बहुत सारे पुजूर्ग थे Caesar कौन कौन करके आया है एक दो तीन चार चार ही जने करके आये सारे जने जाण है जो कि दूबारह शुरू हो गई हाँ । दो तीन यहां पर भी हैं थे पहले बीच में करोंडीus Prime तीर्थियात्रा बंद हो गई थी मैं बता दू जिन लोगों को नहीं पता दिल्ली सरकार बुजुर्गों को फ्री में तीर्थियात्रा कराके लाती है कई सारी जगे है द्वारका जी है हरद्वार इशिकेश है मत्रा विरिंदवन है अयोध्या है अजमेर शरीफ है रमेश्वरम है पूरी जी है शिर्डी बाबा जी है कई जगे तीर्थियात्रा कराके लाती है आप जहां भी जाना चाहो अपने आपको रेजिस्टर कर लो वेब साइट पे जाके आपको घर से लेके लाना ले जाना ट्रेन, एसी ट्रेन में ले जाते हैं एसी होटल में रुकवाते हैं सारा खाना पिना सब फ्री है अच्छे से बुडापे में तीर्थियात्रा करके आओ बहुत अच्छा लगेगा मैं कईयों को जो तीर्थियात्रा करने गए थे उनको ट्रेन में छोड़ने जाता हूँ जब वो आते हैं वापस उनको लेके आते हैं इतने खुश होते हैं वो इतने खुश होते हैं तो जितने भी बुजुर्ग मेरी आवाज सुन रहे हैं सारे जने अपने आपको रेजिस्टर करो और सब लोग तीर्थ्यात्रा कराके लाओ और जो बुजुर्गों के लिए निवास्थान बना रहे हैं इनमें भी जितने लोग रहेंगे सब को हम तीर्थ्यात्रा पे लेके जाएंगे उनकी मन पसंद की तीर्थ्यात्रा पे लेके जाएंगे बाकी आप लोगों को बता दू बिजली मुफ्त हो गई, 24 गंटे हो गई, पानी की सुविधा हो गई, कई सारी चीज़े हो गई दिल्ली की, पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है, पूरे देश में आपकी चर्चा हो रही है कि दिल्ली वालों ने कमाल कर दिया, मैं अभी पंजाब गया था, वहां पे जरूरती नहीं बड़ी, तो चारो तरफ चर्चे हो रहे हैं दिल्ली वालों के, शांदार काम कर दिया, हम दिल्ली के दो करोड़ लोगों ने मिलके, आप सब लोगों को मैं बधाई देना चाहता हूं, मैं डिपार्टमेंट को बधाई देना चाहता हूं, जो इतना शांद कर निवास्थान बनाया है मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि ऐसे निवास्थान बनाने की जरूरत ना पड़े सारे बुजूर्ग अपने बच्चों के साथ अपने अपने घर में सुखी रहें खुश रहें लेकिन फिर भी कुछ जग्या होती है जहां पर बनती नहीं है तो निवास्थान बनाएंगे और ज्यादा बनाएंगे जिन जिन बुजुर्गों का जरूरत है चिंता मत करना आपका बेटा बैठा यहां सरकार में आपका ख्याल हम रखेंगे बहुत बहुत शुक्रिया